Question, it says the position x uh, of a particle with respect to t, uh, with respect to time t along axis, uh, along x-axis is given by x is equal to 9t square minus t cube. X meter में है, t second में है। सवाल है what will be the position of this particle when it achieves maximum speed along the uh, x direction. Uh, position हमें बताना है, पोजीशन uh, जब उसकी स्पीड मैक्सिमम हो जाएगी। अगेन सिंपल सवाल है। यहाँ पे अपने को दिया हुआ है x uh, जो वेरी कर रहा है वो अपना nine t square, nine t square minus t cube, ऐसे आपका x वेरी कर रहा है। अपने को यहाँ पे बताना है, सवाल है फाइंड v, नहीं find x at v maximum, right. V maximum के लिए हमें पहले वेलोसिटी निकालनी पड़ेगी। वेलोसिटी को हमें पता है, हम लिखते हैं d x by d t, differentiate करके आएगा तो इसका जो हम डिफ्रेंशिएट कर देंगे ये हो जाएगा eighteen t minus three t square. अब v की मैक्सिमम के वैल्यू के लिए फॉर वी मैक्सिमम, अब इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालने के लिए हमें करना होएगा d v by d t equal to zero. तो इसको एक बार फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे, उसको हम इक्वेट कर देंगे जीरो के। तो इसको एक बार फिर डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा आपका eighteen minus six t equal to zero. इसका मतलब ये हो गया कि आपका t is eighteen by six यानी कि थ्री सेकेंड्स। तो आपकी वेलोसिटी मैक्सिमम होएगी तीन सेकंड पे। अब हमें बताना है तीन सेकंड पे x क्या होएगा, तो तीन की वैल्यू वहां रख देनी है, फाइनल आंसर आ जाएगा। तो x will be equal to यहाँ पे तीन की वैल्यू रख देंगे, नाइन मल्टीप्लाइड बाय थ्री का स्क्वायर माइनस थ्री का cube. So nine multiplied by three का स्क्वायर इंटू थ्री का क्यूब, बस ये uh, करके अपना आंसर आ जाएगा। सो uh, इसकी वैल्यू जो बन जाएगी ये हो जाएगी। अच्छा, इसको सॉल्व करने के लिए uh, थोड़ी सी बेटर फास्ट uh, वो करने के लिए इसमें थ्री का क्यूब आप कॉमन ले सकते हैं। थ्री का क्यूब कॉमन आएगा तो बच जाएगा थ्री माइनस वन, तो यहाँ भी थ्री था, ये थ्री का क्यूब आया तो थ्री का क्यूब यानी कि ट्वेंटी सेवन मल्टीप्लाइड बाय टू यानी कि एक्स की वैल्यू हो गई आपकी फिफ्टी फोर मीटर। ये आपका फाइनल आंसर हो जाएगा। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं option number A fifty four metre would be the right answer.